नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है राज और आप देख रहे हैं आर्यन टॉक। दोस्तों, इस वीडियो में मैंने बताया है कि Facebook पर relationship status को चेंज कैसे कर सकते हैं। Facebook पर relationship status को चेंज करने के लिए मैंने इस वीडियो में स्टेप बाय स्टेप जानकारी दी है, जिसकी मदद से आप भी अपने Facebook प्रोफाइल में relationship status को चेंज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। तो दोस्तों, सबसे पहले हम ब्राउज़र को ओपन कर लेंगे। ब्राउज़र ओपन होने के बाद आपको एड्रेस बार में टाइप करना है facebook डॉट कॉम और इंटर प्रेस कर देना है। Then आपके सामने Facebook का वेबसाइट ओपन हो गया है। इस वेबसाइट का लिंक मैं अपने वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, वहां से भी डायरेक्टली आप इस वेबसाइट पे विजिट कर सकते हैं। खैर, यहाँ पे आपको ईमेल एड्रेस या फ़ोन नंबर डालकर आपको लॉगिन करना है। तो Facebook का जो मेरा ईमेल आईडी है वो हम अपना ईमेल आईडी डाल लेते हैं और यहाँ पे जो हमारा पासवर्ड है वो हम पासवर्ड भी डाल देते हैं। तो यहाँ पे मैंने अपना पासवर्ड भी डाल दिया और then आपको लॉगिन बटन पे क्लिक करके लॉगिन कर लेना है। अब आप देखेंगे यहाँ पे हमारा Facebook प्रोफाइल ओपन हो गया है। आप देख सकते हैं ये हमारा Facebook प्रोफाइल का होम पेज है। अब आपको क्या काम करना है, आपको अपना Facebook में relationship status को चेंज करना है या ऐड करना है। तो उसके लिए आपको क्या काम करना पड़ेगा, आपको जाना पड़ेगा आपको अपने प्रोफाइल पे। आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका प्रोफाइल फ़ोटो है, तो आपको प्रोफाइल फ़ोटो के नेम पे आपको क्लिक करना है। तो जैसे ही आपने यहाँ पे नेम क्लिक पे क्लिक किया तो आपके सामने आपका प्रोफाइल यहाँ पे ओपन हो चुका है। आप देख सकते हैं ये ओपन हो रहा है। तो आपका प्रोफाइल कुछ इस तरह का ओपन हो जाएगा और then आपको क्या काम करना है, आपको यहाँ एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करना है। तो हम एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करते हैं। एडिट प्रोफाइल पे क्लिक करने के बाद यहाँ पे आपका एडिट का ऑप्शन आ चुका है और आप इसको नीचे की तरफ लाएंगे तो यहाँ पे प्रोफाइल पिक्चर, कवर फोटो और भी थोड़ा नीचे करेंगे तो यहाँ पे बायो के साथ आपका customise your intro, hobbies, feature, ये सारे ऑप्शन नजर आएंगे। तो अब आपको क्या काम करना है, आपको नीचे की तरफ जाना है और इसको एडिट your about info पे क्लिक कर देना है। Then आपका यहाँ पे अबाउट का सेक्शन ओपन हो चुका है और आपको फिर से थोड़ी नीचे की तरफ जाना है और नीचे की तरफ जाने के बाद आप देख सकते हैं यहाँ पे आपका एक ऑप्शन नजर आएगा अबाउट के सेक्शन में ठीक नीचे में फैमिली एंड relationship. तो फैमिली एंड relationship में पर आपको क्लिक कर देना है।
Then इधर में आपका relationship का ऑप्शन खुलकर आ चुका है। और यहाँ पे देखिए, यहाँ पे मैंने पहले से ही सिंगल relationship, मैं सिंगल हूँ, मैं मैरिड नहीं हूँ, इसलिए मैंने सिंगल चूज़ किया हुआ है। तो हम इस पे एडिट पे क्लिक करते हैं और आप यहाँ पे एरो पे क्लिक करके आप यहाँ से जो भी आप हैं, या आप सिंगल हैं, relationship में हैं, इंगेज हैं या मैरिड हैं या सिविल यूनियन है, जो भी है आप यहाँ से सिलेक्ट कर सकते हैं। तो खैर मैं अभी सिंगल हूँ तो मैं सिंगल ही रहने देता हूँ। और उसके बाद आप इस पर क्लिक करके आप पब्लिक कर सकते हैं या प्राइवेट कर सकते हैं या ओनली मी, जो भी है वो आप चूज़ कर सकते हैं। तो मैं पब्लिक ही रहने देता हूँ। और फिर आपको यहाँ पे चूज़ करने के बाद ये सेव बटन पे क्लिक कर देना है, ठीक। और उसके बाद यहाँ पे आ गया फैमिली मेम्बर्स। तो फैमिली मेम्बर्स अगर आपको ऐड करना है relationship में तो ऐड अ फैमिली मेम्बर पे क्लिक करना है। Then यहाँ पे आपको फैमिली मेम्बर, जो भी फैमिली मेम्बर को आप ऐड करना चाहते हैं उसका नाम लिखना है। या आप नीचे की तरफ थोड़ा जाएंगे तो आप देख सकते हैं यहाँ पे all friends, birthday, high school, home town, flowers, flowing, ये सारे यहाँ पे जो भी आपके फ्रेंड हैं आप यहाँ पे देख सकते हैं, ठीक। तो हम यहाँ से अगर इंजीनियर संजय कुमार पे क्लिक करते हैं तो इंजीनियर संजय कुमार का यहाँ पे प्रोफाइल ओपन हो जा रहा है, लेकिन हमें relationship status को ऐड करना है। तो उसके लिए हम इसको बैक कर देते हैं और हम relationship पे फिर से आ गए हैं और यहाँ पे हम एक फैमिली मेम्बर को ऐड कर लेते हैं। तो यहाँ पे हम किसी का नाम लिखते हैं, जो भी हमारा, जैसे मैं राजा राम सिंह पे क्लिक करता हूँ और राजा राम सिंह का रिलेशन मेरे साथ क्या है, तो हम इस पे क्लिक करके हम यहाँ से चूज़ कर लेंगे। फादर है, सन है, ब्रदर है, अंकल लगते हैं, नेफ्यू, कॉजिन, जो भी है आप यहाँ से चूज़ कर लेते हैं। तो चलिए हम यहाँ से हम अपना चूज़ कर लेते हैं यहाँ से relationship इनके साथ। तो मैं यहाँ पे ब्रदर चूज़ कर लेता हूँ और then आप इसको सेव बटन पे क्लिक कर देते हैं। ये मैंने सिलेक्ट कर लिया, जो अभी पेंडिंग बता रहा है, लेकिन जैसे इनके पास एक मैसेज गया हुआ, ये जैसे ही एक्सेप्ट कर लेंगे तो यहाँ पे आपका पेंडिंग ख़त्म हो जाएगा और ये ऐड हो जाएगा। वैसे ही अगर दूसरे पर्सन को आपको ऐड करना है तो ऐड अ फैमिली मेम्बर पे क्लिक करिए और फिर से आपको जो भी नाम यहाँ पे टाइप करना है वो आप यहाँ से चूज़ कर सकते हैं, ठीक। तो यहाँ से आप कोई सा भी आप चूज़ कर लें। पिंटू महतो मैं टाइप कर दिया और relationship पे क्लिक करके आप इसको भी चूज़ कर सकते हैं और सेव बटन पे क्लिक कर सकते हैं। तो ये रहा फैमिली मेंबर में ऐड हो गए हैं दो नाम। आप जितने नाम चाहें उतने नाम को आप ऐड कर सकते हैं। तो इस तरीके से आप अपने Facebook प्रोफाइल में मेंबरशिप या relationship को आप स्टेटस को ऐड कर सकते हैं। ठीक, तो दोस्तों इस वीडियो में मैंने आपको बताया कि कैसे आप अपने Facebook प्रोफाइल में relationship को ऐड कर सकते हैं या अपने फैमिली मेम्बर को ऐड कर सकते हैं। ये दोनों तरीके मैंने आपको इस वीडियो में बता दिया है। उम्मीद है आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया होगा। अगर वीडियो पसंद आया तो वीडियो को लाइक करें, शेयर करें। साथ ही अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले और घंटे के आइकन को प्रेस करना बिल्कुल ना भूलें। मिलते हैं एक नई वीडियो के साथ, तब तक के लिए गुड बाय।